नमस्कार मैं भारती जाओ और आप देख रहे हैं फैक्ट इंडिया स्पोर्ट्स टीम इंडिया के स्टार विकेट कीपर बल्ले बाज रिशब पंत लंबे समय से चोट की वजह से टीम से बाहर चल रहे हैं रिशब पंत की गयर मौजूदगी में टीम इंडिया खास मौकों पर बुड़ी तरह से चुक कर जाती है रिशब पंत पिछले समय से टीम इंडिया के लिए सबसे एहम एसेट बनके निकले थे लेकिन उनके जाते ही टीम इंडिया कमजोर पर गई है फिलहाल रिशब पंत अपनी चोट से रिकवर हो रहे हैं और आए दिन बिसी सियाई उनकी रिकवरी रिपोर्ट की जानकारी साजा करती रहती है इसके अलावा रिशब पंत भी अपने सोशल मीडिया पर अपने स्वास से संबंधी जानकारी समय समय पर साजा करते रहते हैं हाली में सोशल मीडिया पर रिशब पंथ की ट्रेनिंग का एक वीडियो वाइरल हो रहा है और उस वीडियो को देखने के बाद हर एक क्रिकेट प्रेमी बहुत ही खुस मैशूस कर रहा है रिशब पंत इन दिनों National Cricket Academy में चोट रिकवर हो रहे हैं और दिन प्रति दिन रिशब पंत की फिटनेस में अच्छा सुधार होता दिख रहा है रिशब पंत की पूरी ट्रेनिंग BCCI की देख रेख में हो रही है पिटनेस ड्रील के अलावर रिशब पंत ने क्रिकेट की भी ट्रेनिंग करनी शुरू कर दी है दरसल अभी कुछ दिनों पहले ही रिशब पंत का एक वीडियो वाइरल हुआ था और उस वीडियो के अंदर साब देखा जा रहा था कि रिशब पंत अपने पुडाने अंदास के साथ बल्लेबाजी कर रहे थे जिस किसी ने भी रिशप पंथ का ये प्रैक्टिस वीडियो को देखा उन सभी को या लग रहा है कि रिशप पंथ जल्दी कृकेट में मैदान में वापसी कर सकते हैं तीम इंडिया के स्टार विकेट कीपर बल्लेबाज रिशब पंत साल 2023 के आखरी में खेले जाने वाले दच्छी नैफिरिका के खिलाफ सीरीज में अंतराश्ट्र रिकेट में वापसी कर सकते हैं हाला कि अभी रिपोर्ट नहीं आई है कि रिशब कब मैदान के अंदर वाक्ति करेंगे लेकिन उनकी फिटनेस ग्रोथ को देखते हुए ये कयास लगाए जा रहे हैं और भी स्पोर्ट्स अपडेट के लिए देखते रहे हैं फैक्ट इंडिया स्पोर्ट्स